देखो भाई, जब अपने विराट भाई इंग्लैंड के खिलाफ वाले मैच में जीरो रन पे आउट हुए थे तो भाई इंग्लैंडियों ने विराट कोहली का ये फोटो एडिट करके वायरल करने लगे और विराट कोहली को वो चिढ़ाने लगे। के बाद भाई जब ये बात हमारे इंडियन बॉलर्स को पता चलती है तो वो कहते हैं रुको भाई, हम बताते हैं कि इसका जवाब किस तरीके से दिया जाएगा। अभी इनको इनकी नानी ना याद दिलाएं तो ये भी क्या समझेंगे। उसके बाद भाई जब हमारे बॉलर्स की बारी आती है तो उन्होंने इंग्लैंड वालों से कहा कि तुमने तो हमारे एक ही प्लेयर को डक पे आउट किया था, ये लो हमने आपके तीन तीन प्लेयर को डक पे आउट कर दिया। फिर क्या था भाई, इन तीनों को डक पे आउट करने के बाद इन इंग्लैंडियों को काफ़ी प्यारा जवाब दिया हमारी आर्मी ने। देखो भाई, इस बार इंडिया टीम को वर्ल्ड कप जीतने से कोई भी चीज़ नहीं रोक सकती। अब आप लोग पूछोगे क्यों? क्योंकि भाई वो चीज़ ये है कि शमी भाई की वाइल्ड कार्ड एंट्री हो चुकी हुई है। भाई
भाई ने भाई ने स्ट्रीक लिख दी है, मालूम है क्या? वाइल्ड कार्ड एंट्री आज विनर हो गया। क्यों? डाउन टू अर्थ बंदा है, डाउन टू अर्थ।
भाई जिस हिसाब से इस समय मोहम्मद शमी भाई खेल रहे हैं, दो ही मैचों में नौ विकेट ले लिए हुए हैं। ऐसे में जिनके खिलाफ भारतीय टीम का मैच नहीं हुआ है वो कह रहे हैं कि भाई मोहम्मद शमी को ना ही खिलाओ, हमारे खिलाफ तो अच्छा है। ये मोहम्मद शमी भाई पूरे टॉप ऑर्डर को खा जाता है। ये जो बॉलर है ये खतरनाक नहीं, ये तबाही वाला बॉलर है, मतलब तबाही ला देता है। भाई साहब आप लोगों ने ये देखा होगा कि इंग्लैंड का जब हमारे खिलाफ मैच था तो सैम करन को उसमें इंग्लैंड वालों ने नहीं खिलाया था। इसके बाद भाई सैम करन इस चीज़ से हो जाते हैं गुस्सा, और भाई वो गुस्सा होकर सीधे जाते हैं दर्शकों के बीच में बैठ जाते हैं। वो बैठते ही नहीं हैं, वो खड़े होके चीयर अप भी करते हैं। लेकिन यहाँ पर सैम करन भाई अपनी टीम को सपोर्ट नहीं कर रहे थे, यहाँ पर सैम करन भाई इंडिया टीम को सपोर्ट कर रहे थे। सैम करन भाई आप काफ़ी अच्छा खासा चीयर अप कर लेते हो यार। अबे वो सैम करन नहीं, ऑस्ट्रेलिया का फैन है, फैन। ए, सै, सैम करन नहीं है? ल- लग तो वैसे ही रहा यार, देखो। खैर जोक सपाट भाई, ये सैम करन नहीं है, ये ऑस्ट्रेलिया का है बंदा। अरे भाई बाबर आजम का लीक हो गया। नहीं वो नहीं लीक हुआ जो आप लोग सोच रहे हो, कुछ दूसरी चीज़ लीक हुई है। तो मैं आपको बता दूं कि बाबर आजम का चैट लीक हो चुका हुआ है। फिर गलत समझ रहे हो आप लोग, बाबर आजम की गर्लफ्रेंड का चैट लीक नहीं हुआ है, बाबर आजम के सीए का चैट लीक हो गया। अब भाई आप लोग को तो पता ही होगा कि पाकिस्तान की टीम में कितनी ज़्यादा बवालें चल रही हैं, लोग एक दूसरे से काफ़ी ज़्यादा खपा खपा फिर रहे हैं, मतलब इन लोग का बस नहीं चल रहा है, नहीं तो ये आपस में ही लड़ लें। मतलब वो जवान से लड़ने वाला लड़ना नहीं, प्रॉपर तरीके से मारपीट वाला लड़ना। भाई ये तो पाकिस्तान की टीम के बीच में ये जो चीज़ें शुरू होती हैं ये तब शुरू होती हैं जब पाकिस्तान की टीम मैचेस को हारना शुरू करती है। तब बाबर आजम अपने चेयरमैन के पास फ़ोन करते हैं, चार से पाँच बार फ़ोन किए, लेकिन उनके जो चेयरमैन हैं वो बाबर आजम का फ़ोन नहीं उठाते हैं और वहाँ पर वो बाबर आजम की काफ़ी तगड़े तरीके से बेइज्जती करते हैं।
और भाई उनके जो चेयरमैन थे वो बाबर आजम और अपनी टीम से काफ़ी ज़्यादा नाखुश चल रहे थे, इस वजह से वो फ़ोन ही नहीं उठा रहे थे। ऐसे में जो पीसीबी के सीए रहते हैं वो बाबर आजम से पूछते हैं कि भाई क्या आपको चेयरमैन ने तीन से चार बार पाँच बार कॉल वॉल किया हुआ था? तो बाबर आजम कहते हैं भाई आपके सामने ये जो प्रॉपर स्क्रीनशॉट आ रहा है ये हो जाता है भाई लीक। भाई बाद में ये पता चलता है कि ये जो स्क्रीनशॉट है ये इनके चेयरमैन के द्वारा ही लीक कराया गया है। वह भाई पाकिस्तान वालों यार कैसी हरकतें करते हो यार, ऐसी ऐसी हरकतें कर रहे हो, फिर कहते हो यार कि हम मैच नहीं जीत रहे हैं, फिर कहते हो यार इन टीम ने हमारे साथ गलत किया, वो गलत किया, वो गलत किया। भाई खुद तो सुधरो पहले यार। भाई ये पहली बार नहीं हुआ है जो बाबर आजम की कुछ चीज़ लीक हुई हो। अभी एक साल पहले बाबर आजम का किसी लड़की के साथ का वीडियो भी वायरल हुआ था, जिस पे भाई लोगों ने खूब मजे लिए हुए थे। और, और भाई ये सब जो पूरा मामला चल रहा था, इन सब चीज़ों से परेशान होकर इनके जो चीफ सेलेक्टर इंजमामुल हक होते हैं वो कहते हैं भाई नहीं करना मुझे ये सारी चीज़ें, नहीं बनना है मुझे चीफ सेलेक्टर, मुझे आम इंसान रहने दो भाई, मैं इसे रिजाइन दे देता हूँ। भैया बात कर लेते हैं अफगानिस्तान वर्सेस श्रीलंका के मैच की। देखो ये मैच उतना ज़्यादा खास नहीं था, हमने जितना एक्सपेक्ट किया हुआ था, हमने पहले से एक्सपेक्ट किया हुआ था, I think आप लोगों ने भी एक्सपेक्ट किया हुआ था कि इस मैच को अफगानिस्तान जीतने वाली है, जो कि अफगानिस्तान ने इस मैच को जीत लिया हुआ है और काफ़ी बेहतरीन तरीके से अफगानिस्तान ने इस मैच को जीता हुआ है। मतलब 45 ही ओवर में श्रीलंका की टीम को इस मैच को हरा दिया। पहले तो पहले तो अफगानिस्तान की टीम ने आउट क्लास तरीके की बॉलिंग की, उसके बाद अच्छे तरीके से बॉलिंग करते हुए उन्होंने श्रीलंका को 250 रन के अंदर रोका। उसके बाद फिर भाई बैटिंग जिस हिसाब की की, एकदम ज़बरदस्त तरीके की बैटिंग की भाई। इनका जो ओमर जाई था भाई वो तो एकदम नेक्स्ट लेवल खेल रहा था भाई, वो तो चौके छक्के ही लगाया जा रहा था। इनका कैप्टन हसमतुल्लाह ये भी अच्छा खेला, रहमत शाह जो इनका था ये भी काफ़ी बढ़िया तरीके से पारी बिल्डअप की। बस केवल इनका रहमानुल्लाह गुरबाज भाई शुरू में आउट हो गया जीरो रन पे, अगर भाई वो चलता तो इन सब की पारी फीकी पड़ जाती, क्योंकि भाई वो तबाही लाता है जब खेलता है, बहुत तगड़ा खेलता है। भाई अफगानिस्तान ने इस मैच को जीत लिया हुआ है। इस जीत के साथ अब अफगानिस्तान की टीम का मतलब छः पॉइंट हो चुका हुआ है। अब अफगानिस्तान क्वालिफाई कर सकती है अगर अफगानिस्तान अपने आने वाले तीनों के तीनों मैच जीत जाए, एक मैच भी ना हारे। हालांकि अगर बांग्लादेश के खिलाफ वाला ये अफगानिस्तान अपना मैच जीत गई हुई थी तो शायद आज अफगानिस्तान की टीम का आठ पॉइंट होता, वो इजीली क्वालिफाई कर जाता।